Hello and welcome to Overview Study IAS. तो दोस्तों, सिविल सर्विस एग्जाम के प्रिपरेशन में सबसे इंपॉर्टेंट एंड कठिन टॉपिक करंट अफेयर का होता है और स्टूडेंट करंट अफेयर की सही और सटीक तैयारी के लिए हमेशा टेंशन में रहते हैं। तो दोस्तों, करंट अफेयर के इंपॉर्टेंस और डिफिकल्टी को समझते हुए आपके टेंशन को दूर करने के लिए हम current affair series at 6 PM की क्लास लेके आए हैं, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा और ये आपके लिए बिल्कुल भी फ्री में प्रोवाइड नहीं की जाएगी। इसके लिए आपको पे करना पड़ेगा और पे करने के लिए आपको बस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कम से कम अपने 3 दोस्तों को शेयर करना होगा। दोस्तों, current affair series at 6 PM के 3 लेवल हैं। अगर आप तीनों लेवल को ऑनेस्टी से फॉलो करते हैं तो आपका एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ये 100% गारंटी है कि सभी एग्जाम में क्वेश्चन इसी करंट अफेयर से आएंगे जो हम आपको बता रहे हैं। तो दोस्तों, हमारा जो 3 लेवल है उसको हम लोग एनालिसिस कर लेते हैं और देख लेते हैं कि क्या-क्या 3 लेवल होगा। तो पहला लेवल हम लोग का होगा current affair daily with MCQ। तो इसमें आपको डेली करंट अफेयर मिलेगा जिसमें 5 subject wise top quality के क्वेश्चन होंगे, सम इंपॉर्टेंट पॉइंट भी इंक्लूड किया जाएगा। ये डेली आपको मंडे से फ्राइडे 6 पीएम पर मिलेगा। ये हमारा फर्स्ट लेवल है। Second level is current affair with M quiz. तो करंट अफेयर जो वीकली करंट अफेयर रहेगा जिसमें हमको आपको क्विज के माध्यम से पूरा करंट अफेयर पूरा वीक का इसमें डिस्कशन डिटेल में डिस्कशन किया जाएगा। ये भी एवरी संडे को 6 पीएम पर मिलेगा। और इसमें हम लोग का सिलेबस जो इंक्लूड है करंट अफेयर का उसको भी देख लीजिए। तो इसमें है national news, international news, economy, sports, science and technology, person news, summit and conference और मिसलेनियस। तो इस सभी को हम लोग इंक्लूड करेंगे ताकि करंट अफेयर से कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आए तो गलत ना हो और हमको 100% क्वेश्चन का उत्तर मिले हमारे करंट और हम अपनी सीट एक पक्की करा पाएँ। और इस सबको रिवीजन करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हम जानते हैं कि जब भी हम रिवीजन पढ़ाई करते हैं तो 25% हम 24 घंटा के अंदर भूल जाते हैं और हफ्ता भर में हम केवल 25% ही हमको याद रहता है। इसलिए हम कहेंगे कि इसका रिवीजन भी इंपॉर्टेंट है। तो रिवीजन के पर्पज से हम 3 वीकली करंट अफेयर लेके आएंगे जो क्विक रिवीजन होगा और एवरी सैटरडे को 6 पीएम पर मिलेगा। ये तीनों लेवल है प्रीमी के लिए रामबाण है। आप कोई भी प्रीलिम एग्जाम दे रहा हो सबके लिए रामबाण है। आप UPSC दे रहे हो, पीसीएस दे रहे हो, बी-, आप BPSC दे रहे हो, आर ओ आर ओ का दे रहे हो, सभी एग्जाम के लिए रामबाण है। तो दोस्तों, हम ये कहेंगे तीनों लेवल को आप ईमानदारी से फॉलो कीजिए और अपना एक सीट पक्का कीजिए, जिसके लिए आप कोई भी टेंशन नहीं लेने की जरूरत है। आपका टेंशन फ्री होकर आप पढ़ाई कीजिए, बस सारा टेंशन हमारे ऊपर छोड़ दीजिए। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं current affair series at 6 PM की क्लास। आपका स्वागत है current affair series at 6 PM की क्लास में। फर्स्ट क्वेश्चन इज, First question is consider the following committee. तो यहाँ पर कमेटी दी गई उसके बारे में। Tarkunde committee first option, second option है Dinesh Goswami committee, Indrajit Gupta committee, Chelliah committee. How many committee given above associated with electoral reform? Electoral reform से अगर हमें आप पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो इलेक्टोरल रिफॉर्म से देखें तो Tarkunde committee, Dinesh Goswami committee, Indrajit Gupta committee, तीनों क्या है, ये इलेक्टोरल रिफॉर्म से हैं, ठीक। और ये चेलैया कमेटी ये टैक्स से रिलेटेड है, टैक्स रिफॉर्म से, ठीक ना। तो यहाँ पर चौथा गलत है, बाकी सब सही है। तो सी इज करेक्ट ऑप्शन। यहाँ पर तीन ही स्टेटमेंट करेक्ट है। इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो एक्सप्लेन में आपको बताया है कि electoral reform seek to uphold integrity and transparency of electoral system. Integrity और ट्रांसपेरेंसी के लिए यहाँ पर इलेक्टोरल सिस्टम में किया गया था, ठीक ना। Create the environment free from the manipulation, manipulation, money, muscle power, यानी यानी किसी प्रकार का कोई करप्शन ना हो, सीधे कोई माल प्रैक्टिस ना हो, इसलिए इस सबका इलेक्टोरल रिफॉर्म किया गया था। अब यहाँ पर इलेक्टोरल रिफॉर्म को सेवरल कमेटी बनाई गई टाइम टू टाइम, जिसमें से तारकुंडे कमेटी, तारकुंडे कमेटी है ये सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव आप एक तरह से देख सकते हैं तो इमरजेंसी के ईयर है, ठीक। सेवेंटी दिनेश गोस्वामी उन्नीस सौ नब्बे में बनाई गई, इंद्रजीत गुप्ता कमेटी नाइन्टी एट में बनाई गई, ठीक। अब इसमें से these panel propose the important improvement. अब जाहिर सी बात है कोई भी कमेटी बनाएगी तो कुछ ना कुछ वो इम्प्रूवमेंट देगी, कैसे हम इलेक्शन को सिक्योर रखें, कैसे हम इलेक्शन फ्री एंड फेयर कराएँ, ठीक ना। अब इसमें से एज भी घटाया गया, कौन सा, तो आप देखेंगे तो वेटिंग एज डिक्रीज किया गया इक्कीस से अट्ठारह। ईवीएम वोटिंग मशीन इम्प्लीमेंटेशन के लिए भी इसमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करने की बात की गई, ठीक। और इसमें से अब बताया despite this reform past chief election commissioner said the four significant issue of the free and fair election के लिए। C is correct option. Next question, this motion depend upon, depend यहाँ पर डिपेंड है मतलब मोशन है कोई डिपेंड है या रिलेटेड टू अदर मोशन या follow some proceeding in house. यानी आप मोशन पर क्वेश्चन पूछा गया है जो बोल रहा है कि ऐसा मोशन है जो डिपेंड करता है, रिलेटेड होता है दूसरे से। They by them self have no meaning, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक। Them self have no meaning are not capable to standing standing decision of the house without the reference of original motion या प्रोसीडिंग ऑफ हाउस। तो यहाँ पर जब तक ओरिजिनल नहीं रहेगा तब तक नहीं इसका कोई मतलब है। मतलब कि एक इसमें से पूछा कि इस, ये जो लाइन ऊपर बताई गई किसके लिए मेंशन किया गया है, तो ये प-, ऊपर वाली लाइन का मतलब क्या, कहना क्या चाह रहा है। ये बोल रहा है कि मान लीजिए कि एक राम है, ठीक, हनुमान, ठीक, तो राम जी का कोई, हनुमान जी का कोई अस्तित्व नहीं है जब तक कि राम जी नहीं है, कहने का मतलब यही है। तो यहाँ पर मोशन की बात कर रहा है, ठीक ना।
अगर राम जी नहीं रहते तो हनुमान जी का कोई महत्व। उसी तरह से यानी कौन सा ऐसा मोशन है जो कि राम जी नहीं रहते तो हनुमान जी का जैसे नहीं महत्व है रामायण में। राम जी से ही तो सब पूरी रामायण राम जी पर है, ठीक है ना। उसी तरह से हनुमान जी, ठीक। तो यहाँ से कौन सी है, तो यहाँ पर subsidiary motion, closure motion, substitute motion, substantive motion, substantive motion. तो ये सभी मोशन को समझना भी चाहिए, जानना चाहिए। तो ये, ये जो चीज़ बोली गई है सब्सिडरी मोशन के लिए बोली गई। सब्सिडरी मोशन ऐसा मोशन जो जिस उसके जगह पर, मतलब कि उसके जगह, यानी उसके जगह जब तक, यानी वही चीज़ है, राम जी अगर नहीं है समझ लीजिए तो राम जी का कोई अस्तित्व नहीं होगा हनुमान के बिना, ठीक है ना। हनुमान अगर नहीं है तो राम का कोई, राम जी नहीं है तो हनुमान का कोई मतलब ही नहीं है। मतलब कि राम उसी तरह से जब पार्लियामेंट में कोई भी मोशन आता है तो जो ओरिजिनल मोशन है वो रहेगा तभी वो सब्सिडरी, तभी सब्सिडरी मोशन काम करेगा। मतलब कि आप उसी तरह समझ लीजिए, ठीक ना। अब इसको आसान भाषा में अगर हम बताएँ तो आप सीधे समझ लें राम और हनुमान, ठीक ना, बस आपको क्वेश्चन सही हो जाएगा। क्लोजर मोशन वो मोशन होता है जिस पर कोई डिबेट हो रहा हो, यानी किसी टॉपिक पर डिबेट हो रही है, उसको बहुत टाइम हो गया डिबेट होने, अब कोई मतलब नहीं है, बाल की खाल निकाली जा रही है, तो बोला जाता है कि भैया आप इसको डिबेट को बंद करने के लिए आ जाता है, उसको closure motion. Substitute motion, substitute motion ऐसा मोशन होता है जो पहला मोशन काम ना कर रहा हो, यानी कोई प्रपोजल ना काम कर तो दूसरे को ले आके, जैसे आप टायर का टायर, आप गाड़ी चलाते हैं तो टायर में क्या होता है, टायर पंचर हो जाता है, कुछ डिफॉल्ट हो जाता है, तो क्या स्टेपनी होती है ना, तो स्टेपनी क्या है उसका सब्स्टिट्यूट का काम करती है, ठीक है ना। तो उसी तरह से यहाँ पर भी स्टेपनी है, समझ लीजिए। और सब्सटेंटिव मोशन, सब्सटेंटिव मोशन ये पूर्ण मोशन है, ठीक है ना। सब्सटेंट मतलब इस, ये पूरा टोटल रूप से अपना रहता है, इस सब्सटेंट लेता है, पूरा इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है ना। मोशन, अब मोशन देखिए सबसे बड़ी बात, व्हाट इज ए मोशन, तो मोशन को जानने के लिए जान लीजिए कि कोई भी ऐसा नेशनल इशू, नेशनल इशू, ठीक है ना, कोई भी नेशनल इशू जिससे पब्लिक इफेक्ट होती हो, जैसे मान लीजिए फार्मिंग बिल आई थी, ठीक ना, तो फार्मिंग बिल जो लाई थी उस बिल को क्या हुआ था कि उसका उस पर मोशन लाया जाए, लाया जाएगा, उस पर डिबेट होगा। लेकिन आपके गली में जो नाली है, सड़क टूट गई है, उसका मोश-, उसका मोशन पार्लियामेंट में नहीं आएगा, क्योंकि वो जनरल, वो नेशनल लेवल का नहीं मुद्दा है, ठीक ना। इसी तरह से तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बताया गया कि मोशन को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, substantive motion, substitute motion, subsidiary motion, ठीक। सब substitute, sub, substantive motion is self contain independent proposal होता है। सब्सटेंट मतलब अपने आप ही सब कुछ कर लेगा, कोई दिक्कत नहीं किसी को नहीं, ठीक। Motion move the substitute originally form original motion for taking consider policy substitute statement other matter called the substitution motion, substitute motion, ठीक है। तो आपको सब बताया। सब्सिडरी मोशन का भी आपको बता रहा है कि सब्सिडरी मोशन कितने प्रकार का होता है, तो ancillary motion, सुपरसीडिंग मोशन और अमेंडमेंट मोशन, ये तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। अब अमेंडमेंट मतलब कि क्या, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंड करने के लिए या किसी बिल में अमेंड करने के लिए लाया जाता है, तो जब तक वो बिल नहीं रहेगी तो इसका कोई मतलब ही नहीं है, ओरिजिनलिटी ओरिजिनल होना चाहिए, ठीक है ना। और सुपरसीडिंग मोशन, सुपरसीडिंग मतलब कि मान लीजिए पहले से कोई बिल है, कोई कानून है, जैसे अभी, हम्म, कोई, हम्म, मान लीजिए कोई मोशन चल रहा है, कोई भी डिबेट चल रहा है, वो ठंडा बस्ता में पड़ गया है, तो उसको लाने के लिए फिर क्या करेगा, सुपरसीडिंग मोशन लाया जाता है कि भैया चलो उस पर डिबेट हो जाए। जैसे रेलवे रिफॉर्म का ही ले लीजिए, रेलवे रिफॉर्म करना है, उसमें बहुत सारा एक्सीडेंट हो रहा है, क्यों इस पर डिबेट तो पहले से ही चल रही है कि उसमें कवच आ रहा है, लेकिन अब उस पर फिर डिबेट करना होगा तो आपको उसमें कुछ भी अगर चेंज आता है तो फिर ये क्या होगा, पुराना वाला जो एक नियम है वो ख़त्म हो जाएगा और ये उस पर सुपरसीड कर रहा है, यानी उसको सुप्रीम हो जाएगा, ये कुल मिला के एक सुप्रीम हो जाएगा ये, ठीक है ना। तो ये तीन तरह के हैं, ठीक। Next question, consider the following statement. A bill pending in parliament shall not lapse by reason of pro-, prorogation of the house. तो प्रोरोगेशन ऑफ हाउस होगा तो बिल कभी लैप्स नहीं होगी, ये बात करेक्ट है। A bill pending in council of state that has not been pass by people of house, यानी हाउस ऑफ पीपल से पास नहीं हुआ, लेकिन वो बिल कहाँ पर है, काउंसिल ऑफ स्टेट में, shall lapse upon dissolution of the house of people. तो पीपल के डिसोल्यूशन होने पर क्या होगा, वो पास नहीं, वो क्या लैप्स हो जाएगा, ठीक ना। नहीं, अगर वो राज्यसभा में बिल है तो कभी भी लैप्स नहीं होगा, लोकसभा अब कितनी डिसोल्व हो जाए चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है ना। लेकिन अगर लोकसभा देखिए यहाँ से बिल अगर आती है इसमें तो ये डिजोल्व हो जाए तो भी बिल लैप्स नहीं होता, लेकिन यहाँ से अगर बिल पास होकर राज्यसभा में जाती है और ये लैप्स हो जाता है, अगर ये डिजोल्व हो जाती है, ख़त्म हो जाती है लोकसभा, तो बिल भी लैप्स हो जाता है, ठीक है ना। तो जब भी राज्यसभा परमानेंट हाउस है, यहाँ से कोई शुरुआत होता है तो कभी इंड नहीं होगा, ठीक है ना, चाहे वो, लेकिन यहाँ से शुरुआत होगा ये क्या टेम्पररी है, ख़त्म हो जाता है, ठीक है ना। तो ये आपको only one statement correct first article note कर लीजिए। देखिए आप आर्टिकल नोट कर लेंगे, उसको बार बार पढ़ेंगे, याद हो जाएगा। आप यही जो टॉपिक है उसको समझ लीजिए, नहीं तो फिर दोबारा टाइम नहीं है पढ़ने के लिए। अगर आपके पास टाइम लगा रहे हैं कि और दोबारा बाद में कर लूँगा तो बाद में कभी नहीं होता है। Article one not seven of the constitution of India there provision to introduce the passing the bill. तो यहाँ पर इंट्रोड्यूस करना और पास करना आर्टिकल वन नॉट सेवन में है, एक सौ सात में बोला गया है कि क्या प्रोविजन होना चाहिए किसी बिल को इंट्रोड्यूस करने के लिए और पास करने के लिए। Subject of provisional provision of article one not nine and one one seven with respect to money bill, यानी वन नॉट नाइन जो है मनी बिल के लिए, अदर फाइनेंशियल बिल may originate in either house of parliament, ठीक है ना। The bill shall not be deem have the pass by house of parliament unless it is has been agree both, यानी कोई भी बिल जब तक एक्ट नहीं बनेगा, जब तक पास नहीं माना जाएगा, जब तक दोनों हाउस से वो पास नहीं हो जाएगा, ठीक है ना। A bill pending in parliament shall not be lapse by reason of the prorogation of house. तो प्रोरोगेशन से कोई मतलब नहीं होता है कि वो बिल लैप्स हो जाए, ठीक है ना।
Bill pending in council of state which, यानी राज्यसभा में कोई बिल पेंडिंग है और वो पीपल ऑफ हाउस से, हाउस ऑफ पीपल से वो पास नहीं हुआ तो shall not be lapse dissolution of the house of people. House of people Lok Sabha से कोई मतलब ही नहीं है, अगर वो लगते ना वही चीज़ जो ऊपर बताया था पहले। A bill which is pending in house of people, अब हाउस ऑफ पीपल में पेंडिंग है और which having been, having been pass by house of people pending in council of state, and Lok Sabha से पास है, राज्यसभा में वो पेंडिंग है, तब क्या होगा, तो तब यहाँ पर क्या होगा कि subject of the provision of article 108 lapse on the dissolution of the house of people. तो यहाँ पर आर्टिकल 108 108 बोलता है कि क्या हो जाएगा कि पीपल ऑफ हाउस का हाउस या पीपल का डिसोल्यूशन होने के बाद क्या हो, बिल लैप्स हो जाएगा। तो ठीक है ना, तो यहाँ पर ओनली वन ए ही correct option. Next question, question number 4, ठीक, which of the following article of constitution provide, provide, provides for prohibition, prohibition, prohibition of employment of the children in factory. तो चिल्ड्रेन को फैक्ट्री में काम करने से रोकने का आर्टिकल कौन सा है, तो ये फंडामेंटल राइट में है, ठीक है ना। अब फंडामेंटल राइट में कौन सा में है, तो right to freedom, right to freedom में। और राइट टू फ्रीडम कितना से कितना तक है, तो राइट टू फ्रीडम 19 से लेके 24 तक है, ठीक। इसमें कितना है, तो 4 है, कितने, 4, 19 है, 20 है, 21 है, 22 है, यहाँ मिस्टेक हो गया ना, यहाँ कहाँ तक है, तो 22 तक, ठीक ना, 22 तक है राइट टू फ्रीडम, ठीक। राइट टू एक्सप्लॉयटेशन जो है उसके अंदर आएगा 23 और 24, इसके अंदर राइट टू एक्सप्लॉयटेशन में आपका प्रोहिबिटेशन है कि हाँ भैया इसमें एक्सप्लॉयटेट नहीं होना, एक्सप्लॉयटेशन किसका किसका नहीं होती है, तो इसमें पूरा बाकायदे बताया गया है कि 23 जो बोलता है कि इसमें क्या होना चाहिए, किसी को आप बंधुआ मजदूरी नहीं बना सकते हैं, ठीक, आप ट्रेड नहीं, ह्यूमन ट्रेड नहीं कर सकते, ह्यूमन के बेच, बेच खरोप नहीं कर सकते हैं। आर्टिकल 24 में बच्चों के लिए, आर्टिकल पच-, 22 जो है ये अब राइट टू फ्रीडम है, ठीक है ना, ये 19 से 22 तक है। अब इसमें आर्टिकल 22 में ये बोला गया है कि डिटेन, डिटेंशन, डिटेंशन जब किसी क्रिमिनल को अगर डिटेंशन हो, किसी पर्सन को अगर डिटेंशन हो जाता है तो वहाँ पर इसकी सुरक्षा के लिए है, प्रोटेक्शन के लिए। 29 किसके लिए, तो 29 जो आपका एजुके रिलीजियस माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट के लिए है, ठीक है ना, रिलीजियस माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट के लिए एजुकेशन अब प्रोटेक्शन के लिए। 29 क्या है, माइनॉरिटी का प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन पर इंटरेस्ट प्रोटेक्शन करता है, ठीक है ना। अब इस 29 और 30 दोनों आप देखेंगे, 29 और 30 दोनों में क्या है, माइनॉरिटी राइट को रक्षा करने के लिए वो, ठीक है ना, कल्चरल और एजुकेशन। तो ठीक, तो 29 में आपका इंटरेस्ट है और 30 में क्या है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की बात की गई है, ठीक है ना, एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए, ठीक। तो आपका अब next question, ये बहुत बार क्वेश्चन परीक्षा में आता है, इंपॉर्टेंट भी है और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड भी है, ठीक है ना। तो आपको इसमें article with reference to article 371 of the constitution of India consider the following pair. तो यहाँ 371 के अंत के बारे में पूछ रहा है कौन किससे है। तो यहाँ पूछ रहा है 371 ए जो है नागालैंड से रिलेटेड है, करेक्ट है। असम सी से रिलेटेड है, नहीं, असम सी से रिलेटेड नहीं है। जी से मिजोरम है, मिजोरम जी से है। गोवा, गोवा तो 100% नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर कितने सही हैं, तो आप मिजोरम का, अब इसको देखिए एक ट्रिक है, अगर याद करने का एक बहुत आसान ट्रिक है। अब इस ट्रिक को अगर आप याद कर लेंगे तो आपको हमेशा के लिए, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक, इसमें से आप देखेंगे तो B is correct option, only 2, ठीक। अब इसको याद कैसे करेंगे, सबसे बड़ी बात तो ये है, ठीक ना। तो इसके लिए एक ट्रिक है, मैं बता दे रहा हूँ, उसको आप लोग हमेशा दिमाग में बैठा लीजिए, ठीक। महान नाग, महान नाग, तो आप यहाँ से कर सकते हैं महान नाग के पास मणि होती है, ठीक ना। आप इसको याद कर लीजिए, तो यहाँ से क्या हो जाएगा कि महान, जो महान वाला वर्ड है ये 371, ठीक। और इसमें कौन सा महान में आएंगे, तो महाराष्ट्र और गुजरात दोनों, ठीक ना। अब जब भी आएगा तो महाराष्ट्र और गुजरात, ठीक, दोनों एक साथ हैं 371। अब एक ही बात आई तो नाग से नागालैंड, तो ये ए है, और पास मतलब पी को भूल जाइए, अस आस, बस यहाँ से असम, ठीक, असम, ठीक, असम याद कर लीजिए, यहाँ पर बी हो गया। मणि, मणिपुर, मणि से का मणिपुर, ये सी है, तो आप यहाँ से याद कर सकते हैं महान नाग के पास मणि होती है, ठीक, समझ में आया। अब तब यहाँ से आप देख सकते हैं, अब यहाँ से आपको मिल गया नागालैंड, मणि, मणिपुर। अब आगे का बात बचा, तो अब आगे का ये समझिए कि दो दोस्त हैं, ठीक, एक दोस्त अरुण है, अरुण, ठीक ना, और एक दोस्त कोई श्याम है, तो महेश है, ठीक, दो दोस्त हैं, एक अरुण है और दूसरा क्या है, श्याम, महेश है, ठीक, महेश, दोनों बात कर रहे हैं। तो अरुण बोल रहा है, अरुण बोला, अरुण बोला कि महान नाग के पास, यानी जो महान नाग, बड़े नाग होते हैं उनके पास मणि होती है, मणि होती है नागों के पास ना, तो ये बोला, ठीक। अब उसके रिप्लाई में महेश बोलता है, महेश बोलता है, महेश क्या बोलता है अरुण को कि अंधा, अंधा सिखाए, सिखाए मुझे, मुझे, ठीक है। चलिए अब अगले बार मिलते हैं, ठीक ना। Thank you for the watching. जय हिंद, जय भारत।